आजल बेटा अरे ममी आप आओ ममी बैठो अरे ममी आज आप यहां कैसे क्यों? मैं अपनी बेटी और दमाट से मिलने नहीं आ सकती मैं अपनी बेटी के घर नहीं आ सकती क्या अरे ममी क्यों नहीं आ सकती घर तो पासी में है आप तो रोज आ जाया करो और बता बेटा घर में सब ठीक है? हाँ ममी सब ठीक है दामाट जी कहा है? वो नजर नहीं आ रहे ममी वो तो नाश्टा बना रहे हैं मेरे लिए क्या? दामाट जी नाश्टा बना रहे है? हाँ वो ममी आज मेरे थोड़ा पेट में दर्श था न तो इन्होंने कहा कि मैं बना देता हूँ नाष्टा अरे काजल लगा दू नाष्टा अरे मम्मी जी आप पर ना मम्मी जी हाँ हाँ बेटा खुश रो खुश रो और मम्मी जी कैसे हो आप मैं ठीक हूँ बेटा आप कैसे हो बस सब बढ़िया मम्मी जी आप बताओ आप क्या खाने में पसंद करोगी अरे कुछ नहीं बेटा मैं तो बस बज़ार से घर जा रही थी तो सोचा रस्ते में तुम दोनों से मिलती जाओं अरे ममी जी घर पासी में तो है आप तो रोज आ जाया करो ठीशे बेटा चलो मैं आपके लिए गर्मा गर्म चाय और नाश्ता लेके आता हूँ तब तक आप दोनों बाते करो कितने अच्छे दामार जी है बेटा क्या रोज खाना दामार जी ही बनाते है हाँ ममी ये मेरी हमेशा मदद करते है वाँ क्या बात है मैं तो धन्नी हो गई जब मेरी बेटी को ऐसा पती मिला है इतना प्यार करने वाला पती मिला है हाँ ममी ये मुझसे बहुत प्यार करते है बेटा पसंद तो मेरी है मैं नहीं तो दूनदा था दामार जी को बस बेटा तेरे चहरे पर ऐसी ही खुशी रहे और क्या चाहिए मुझे और इस खुशी की जिमेदारी मेरी है ममी जी आप तो ये चाई पीजे और बताईए कैसी है ठैंकि बेटा बहुत अच्छी चाई और नास्ता बना था और ठैंकि बेटा मेरी बेटी को इतना प्यार करने के लिए और तुम दोनों हमेशा ऐसे ही खुश रहो वस ममी जी आपका आर्श्री वाद है हम ऐसे ही खुश रहेंगे चलो ठीक है बेटा अब मैं चलती हूँ फिर कभी और आऊंगी ठीक है ममी जी कभी भी आ सकते हो आप आप ही का घर समझो ये ठीक है चलती हूँ अब काजल अब कैसी है तुमारी तबेट पहले से फर्क है अभी थोड़ा चलो अच्छी बात है ये अरे ममी जी अपना पर्स तो यहीं भूल गई हाँ ममी जी तो पर्स यहीं भूल गई आप एक काम करो घर जाके ममी को दे आओ ये पर्स ठीक है मैं दे आता हूँ हाई ठक गई आज तो मैं बाहू जड़ाई ग्लास पानी लेके आना हम आज तो मज़ा आ गया काजल से मिलके आ गई ममी पानी ममी आज आपने बहुत देर कर दी आने में हाँ वो आस्ते ही भेल अच्छा काजल के घर गए थे ठीक है ममी अरे सुन क्या ममी पानी लेके तो क्या आया भू कहा है ममी उसकी तब्य तोड़ी ज़्यादा खराब है तो वो अराम कर रही है कमरे में ठीक है उसे कहना है कि एक कप चाए बना देगी मेरे लिए आजकल की भू थोड़ा ससर दुखे न पतियों से काम करवाना सुरू कर देती है ममी चाए ममी खाना भी लगा दू एक काम कर मिटा तू ज़ाडू भी लगा दे पोचा भी लगा दे कपड़े भी धोदे और पहन ले साड़ी बनजा इस घर की लुगाई चदाने भौ को सरप है और बनजा जोडू का गुलाम मतलब ममी अरे भौ की इतनी भी तब्यत खराब नहीं हुई है जो उसको इतना सर पर चड़ा रखा है तुने पानी चाई भी तू लेके आ रहा है और खाना भी तू ही लेके आएगा भौ किसलिए है अराम फर्माने के लिए अरे ममी उसकी तब्यत सच में खराब है जब मैं घर पे थी तब तो इसकी तब्यत खराब नहीं हुई मेरे जाते इसकी तब्यत खराब हो गई जोरू का गुलाम मम्मी आप खामो खाम बात का बतंगर बना रही हो देख अपने रंग दंग देख पता ने क्या जादू कर दिया है भौने तरो पर जो तुम मुझ से जबान लडा रहा है मम्मी जी सच में मेरी तब्यत खराब है मैंने इन से कहा था कि में कर लेती हूँ काम पर इन्होंने ही मना कर दिया था तो भौ रह नहीलए दे एक तो मेरे बेटे को पर पता ने कौन सा काला जादू कर दिया है उपर से मेरे सामने भोली बन रही है नहीं ममी जी ऐसा को एक दम चब और सूरज तू कान खोल के सुन ले खबरदार जो आज के बाद मैंने तुझे काम करते हुए देखा तो अरे जी जा जी आप यहाँ अरे दमाजी ममी जी आप अपना पर्स भूल गई थी वो देने आया हूँ मैं अरे दमाजी आपने तकलिस क्योंकि मैं आ जाती लेने आओ बेटा बेठो चाय बनवाती हूँ मैं तुम्हारे लिए नहीं ममी जी मुझे घर पे कुछ काम है मैं चलता हूँ अरे जी जाजी इतना भी क्या जुरूरी काम है आओ बेठो न नहीं भईया घर पे जाके किसी को सबक सिखाना है सबक? किसे बेटा? आपकी बेटी को ममी जी क्या मतलब दमाजी? मतलब ममी जी आज कल आपकी बेटी कुछ जादा ही ड्रामे करने लगी है मुझे कहती कभी मेरा सर दर्द हो रहा है मेरा पेट दर्द हो रहा है कभी मेरी तब्यद ठीक नहीं है मेरे साथ काम में हाट बटवा दो काम कर दो मैं कह जोरू का गुलाम हूँ लेकिन आज आपने सिखा दिया ममी जी इन ओरतों की कोई तब्यद खराब नहीं होती इन ओरतों को काला जादू आता है ये ओरते अपने पतियों को अपने बस में करके रखती है अरे नहीं बेटा उसकी सही में तब्यद खराब थी वो ठकी हुई लग रही थी उसने आपके उपर कोई काला जादू नहीं किया अरे नहीं ममी जी इन ओर्टों को सही में काला जादू आता है ये सही में अपने पतियों को अपने बस में करके रखती है आज देखता हूँ मैं उसको घर में जाके ये सही में बीमार्या का भाना बनाती है ये ओर्टे कभी बीमार नहीं पड़ती अरे बेटा पी कोई गलत सेमी हो गई है वो सच में ही बड़ी बिमार लग रही थी अच्छा मम्मी जी आप अपनी बेटी से चंद मिन्ट क्या मिली और आपने पता लगा दिया कि वो बिमार है उसकी तब्यत खराब है आपने एक वार भाबी जी को देखा आपको ये बिमार नहीं लग रही पता है मम्मी जी प्रॉबलम क्या है प्रॉबलम ये है कि दमार सबको अच्छा चाहिए दमाद आप लोगों को ऐसा चाहिए जो आपकी बेटी को प्यार करे जो आपकी बेटी के काम में हाथ बटवाए बेटी के बिमार होने पर दमाद उसकी सेवा करे लेकिन अगर बेटा बेटा अगर अपनी पत्नी से प्यार कर रहा है तो भाव ने उसके उपर काला जादू कर दिया है अपने बस में कर दिया है ममी जी आपकी भाव भी किसी की बेटी है किसी की भेहन है जैसे आप अपनी बेटी को खुश देखना चाते हो उसे हस्ता खेलता देखना चाते हो तो फिर आपकी भौके माबाबी उन्हें हस्ता खेलता ही देखना चाते होंगे ना उन्हें खुश देखना चाते होंगे ना सोचो ममी जी जब आप हमारे ज़हर आये थे अगर आपकी बेटी भीमारी की हालत में काम करते हुए मिलती तो फिर आपको कैसा लगता मैं समझ गी बेटा के तुम मुझे क्या बोलना चा रहे हो मुझे माफ करना बेटा ममी जी मुझे आपसे माफी नहीं मंगवानी ममी जी आप एक औरत हो तो आप ये बात बहुत अच्छे से समझोगी जब एक लर्की अपना घर छोड़के अपना परिवार छोड़के अपना माईका छोड़के अपने सुस्रा लाती है न तो वो लड़की सबसे ज़्यादा उमीद अपने पती से करती है और पती थोड़ा सा प्यार अपनी पत्नी को दे देता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि पत्नी ने पत्नी को पर काला जादू कर रखा है इसका मतलब ये है पत्नी की कदर हमारा फर्ज है पतियों का कर्ष तव यह होता है मैं समझ गई बेटा मुझसे बूल हो गई बेटा लेकिन तुम मेरी बेटी को प्यार से रखना घर जाके उससे लड़ाई मत करना बिल्कुल प्यार से रखना जैसे मैं देख कर आए थी तुमारे घर वैसे ही रखना ममी जी मैं आपकी बेटी से बहुत प्यार करता हूँ मैं उसे कुछ चाहके भी नहीं बोल सकता लेकिन आप मुझे प्रोमिस करो ममी जी कि आप भावी को अपनी बेटी की तरह रखोगी भाई अगर भावी के किसी काम में मदद करे तो आप नहीं रोकोगी ठीके बेटा मैं समझ गई हो मैं तुम से वादा करती हूँ आज के बाद मैं अपनी भाव को भी अपनी बेटी की तरह ही रखोंगी अगर मेरा बेटा उसके कोई काम में मदद करेगा तो नहीं रोकोंगी ठीके ममी जी अगर आप समझ गए हो और सॉरी मैंने कुछ ज़्याधा ही बोल दिया हो तो नहीं बेटा तुम सॉरी मत बोलो तुम ने तो मेरी आँखी खोल दी है तुम ने तो आज मुझे भाव बेटी दमाद और बेटे में फर्क बता दिया है ठीक है ममी जी अब मैं चलता हूँ जा बेटा तु भी मेरे और बहु के लिए खाना लगा दे ठीक है ममी नमस्ते दोस्तों तो कैसे लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो कमेंट में हमें जरूर बताना अच्छी लगी हो तर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरते हैं अगली वीडियो में